हेलो फ्रेंड्स, यदि आपके भी चैनल पे सिर्फ और सिर्फ 5 और 10 व्यू आते हैं तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां पे आपको ये समझने और देखने को मिलेगा, वो भी लाइव प्रूफ, कि आखिर क्यों आपके वीडियोज पे 5 और 10 व्यू आते हैं। और वो भी आप यदि उसमें ध्यान देंगे, उसके कुछ सेटिंग्स को यदि आप समझ लेंगे, जो कि हम आपको लाइव आज के इस वीडियो में ब-, में मतलब बताने वाले हैं, तो मेरी गारंटी दोस्तों आपके भी, चाहे आपका नया चैनल ही क्यों ना हो, आपके भी पहले वीडियोज पे ही 100 से 200 व्यू तो मिनिमम आएंगे यदि आपने इस वीडियो में बताए गए स्टेप्स को समझा और यदि आप इसे बेहतर तरीके से समझेंगे तो आपके भी व्यूज जो है वो अच्छे खासे आने लगेंगे। और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि दोस्तों मेरे पास YouTube पे 3 साल का, अ, काम करने का एक्सपीरियंस है और मेरे पास और भी ग्रोइंग मेरे, मेरा खुद का चैनल है, जो कि आपको मैंने अपने, अ, पुराने वीडियोज में मैं बताया हुआ है कि मेरे पास एक ग्रोइंग चैनल है जिसका नाम है रिव्यू रिवील्ड। आप चाहें तो, अ, हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके भी आप उसके लिंक पे जाके, अ, तो उसे चेकआउट कर सकते हैं, जहां पे मैं अपने पूरे 3 साल का जो यूट्यूब का जो एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। और कई यूट्यूबर्स को जो कि नए होते हैं उनके स्टार्टिंग व्यूज बिल्कुल भी नहीं आते। मैं तो 5-10 व्यू भी ज़्यादा बोल रहा हूं, बहुतों के तो एक भी व्यू नहीं आते और वो खुद के ही वीडियो को देख के वॉच टाइम को, अ, कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं और सब्सक्राइबर तो भूल ही जाओ, वो तो आएंगे नहीं। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिए, जहां पे आपको मैं बताने वाला हूं कि आखिर आपको ऐसे कौन से सेटिंग करने हैं जहां पे आपके पहली बार में ही वीडियो ड-, मतलब अपलोड करते के साथ ही आप उसे जैसे ही पब्लिक में यदि करते हो, शेड्यूल करते हो, तो आपके कुछ ही, अ, घंटों में या फिर कहो तो एक दिन में ही आपके 100 से 200 views तो मिनिमम आएंगे यदि आप मेरे बताए गए स्टेप्स को अप्लाई करते हो तो। तो दोस्तों मैं बता दूं अपने बारे में, मेरा नाम है Abhishek Sinha और आप देख रहे हैं अपना YouTube चैनल Abhishek Sinha. तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पे शुरू करते हैं और जानते हैं कि आप अपने YouTube के वीडियोस पे views को कैसे ज्यादा ला सकते हैं, वो भी एक सेटिंग को अप्लाई करके। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसे टेक्निकली समझते हैं कि आप अपने वीडियोस को कैसे हाई रैंक पे लेके जाएंगे। तो उसके लिए मैं अपने स्क्रीन के रिकॉर्डिंग को, मतलब मोबाइल स्क्रीन के रिकॉर्डिंग को यहाँ पे एक्टिवेट कर देता हूँ और देखता हूँ अभी मोबाइल के स्क्रीन पे ही आपको मैं लाइव यहाँ पे दिखाते चला जा रहा हूँ। तो हमने फ्रेंड्स अभी यहाँ पे अपने मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डिंग को एक्टिवेट कर दिया है और यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमने अपने क्रिएटर स्टूडियो को, मोबाइल एप्लीकेशन के क्रिएटर स्टूडियो को, अ, यहाँ पे ओपन कर दिया है और यहाँ पे आप हमारे चैनल के नाम को भी देख सकते हैं और साथ में अभी जितने इसके सब्सक्राइबर है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं फिलहाल यहाँ पे आपको, अ, जो अर्निंग है वो मैं आपको नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन आप इसके views को देख सकते हैं। मेरे views कितने अच्छे अभी जाते हैं वो, अ, सिर्फ 28 दिनों में, वो आप यहाँ पे लाइव देख सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जाऊंगा एनालिटिक्स में, जो कि आप यहाँ पे जो व्यू मोड का ऑप्शन है एनालिटिक का, वहां आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने इसका जो डिटेल्ड पेज है वो यहाँ पे चला आता है। अब फ्रेंड्स हमें यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे ऊपर में आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि ओवरव्यू है, रीच है, इंगेजमेंट है, ऑडियंस है और रेवेन्यू है। ठीक है, तो अभी हम वापस से ऑडियंस में आते हैं और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको मेन जो मैं बताने वाला हूं सेटिंग्स वो आपको यहीं पे देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये नई यूट्यूबर्स के लिए आपको खास करके आपको ये चीज जानना बहुत ही जरूरी है कि आखिर आपके वीडियोस पे व्यूज क्यों नहीं आ रहे हैं। इसके बहुत सारे कारण हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप जैसे ही हल्का सा नीचे जाएंगे आपको एक ऑप्शन दिखेगा जहां पे लिखा हुआ है when your viewers are on YouTube. जी हाँ, आपके जो व्यूअर्स हैं, आपके जो दर्शक हैं, वो YouTube पे कब अवेलेबल होते हैं, यदि आपको ये बात मालूम हो जाए तो सोच सकते हैं आप, आप उसी टाइम में यदि वीडियो अपलोड करेंगे तो आपकी कितनी ज़्यादा वीडियोज पे views आएंगे। ये एक बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट बात है। अब जैसे सपोज कीजिए आप यदि मार्केट में जाते हैं कुछ खरीदने के लिए, जैसे सेब खरीदने जाते हैं, और वो जो सेब वाला है यदि उसको पहले से मालूम है कि आप मार्केट में आने वाले हो इस टाइम पे, तो ये यदि वो कहीं भी रहे, ठीक है, आपके पहुंचने वाले टाइम पे यदि वो मार्केट में पहुंच जाता है और जैसे ही आप आ, मतलब उनको देखते हैं और वो आपको देखते हैं तो उन्हें आपका दुकान यदि ओपन मिलता है तो वो आपसे सेब खरीद लेते हैं। सपोज कीजिए कि यदि आपको पता नहीं होता कि आ, आप जब मार्केट जाते हैं तो सेब वाले को आ, आपके पहुंचने का टाइम नहीं पता, और यदि वो अपने दुकान को बंद रखेगा तो आप उससे खरीद नहीं पाओगे। उसी तरह से YouTube पे भी होता है, आप जब अपने वीडियोस को अपलोड करते हो तो आपको ये यदि नहीं पता है कि आपके व्यूअर्स जो आपके वीडियोस को देखना चाहते हैं, जो आपके वीडियोस में इंटरेस्ट रखते हैं, यदि वो YouTube पे है ही नहीं तो आपके वीडियोस को कौन देखेगा। ठीक है, उसी तरह से आपको यदि ये बात मालूम है कि अभी आपके व्यूअर्स इस टाइम पे, मान लीजिए छह बजे शाम की मैं बात कर रहा हूं एग्जाम्पल के तौर पे, यदि छह बजे शाम में आपके व्यूअर्स YouTube पे एक्टिव रहते हैं, YouTube वो अपना ओपन करते हैं और उन्हें आपका वीडियो दिख जाएगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि आपके views ऑलमोस्ट आ ही जाएंगे। और जैसे ही आपके वीडियोस को वो अपने ब्राउज फीचर में देखेंगे तो उसे वो ओपन कर ही लेंगे। तो इस तरह से आप अपने वीडियोस को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि आपको कैसे मालूम चलेगा कि आपके जो व्यूअर हैं कब आपके YouTube पे एक्टिव रहते हैं। तो आप देख सकते हैं यहां पे जो दूसरा ऑप्शन है when your viewers are on YouTube, यदि आप इसे यहां पे ओपन करते हैं दोस्तों तो आपको यहां पे फुल डिटेल टाइमिंग आपको अपने व्यूअर्स का मिल जाता है। अब जैसे यहां पे आप देख सकते हैं ग्यारह बज के उनसठ मिनट यानी कि पीएम रात का टाइम है। यहां पे सारे जो बॉक्सेस हैं वो ऑलमोस्ट मतलब लाइट पिंक में, यानी कि वो समझिए कि वो व्हाइट ही है, यानी कि इस टाइम में नहीं रहता, जितना डार्क उतना ज्यादा व्यूअर्स एक्टिव। तो आप यहां देख सकते हैं सुबह के छह बजे यहां पे हल्के हल्के हमारे जो यूजर्स हैं वो अवेलेबल रहते हैं। अब दिन के 12 बजे यहां आप देख सकते हैं 11:59 AM में, यानी कि दोपहर के 12 बजे यहां पे भी बहुत सारे जो हमारे यूजर्स हैं वो रहते हैं। लेकिन यहां पे आप देख सकते हैं पांच बज के उनसठ मिनट पे शाम में हमारे मैक्सिमम जो बॉक्सेस है वो डार्क हैं, यानी कि हमारे जो मैक्सिमम ऑडियंस है वो इसी टाइम में यूट्यूब को ओपन करती है। तो यदि हमें अपने वीडियोस को अपलोड करना है तो this is the perfect timing to upload, मतलब for upload a video on YouTube. तो दोस्तों आप देख सकते हैं यानी कि हमारा जो 6 बजे का जो शाम का टाइमिंग है, यानी कि 6 से लेकर के रात के 9 बजे तक का टाइमिंग परफेक्ट है हमारे वीडियो को अपलोड करने के लिए। अब दोस्तों आप थोड़ा नी-, जब नीचे आएंगे तो आपको थोड़ा सा डिटेल और देखने को मिलता है, जहां पे आपको लिखा होता है, अ, लर्न मोर का ऑप्शन। तो हम इसे लर्न मोर करते हैं तो ये आपका जो है, अ, यूट्यूब का जो, अ, हेल्प सेंटर है वहां पहुंच जाता है और यहां आप इसके बारे में और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। तो दोस्तों शायद अभी आपको सारा जो डाउट है वो आपका क्लियर हो गया होगा कि यदि आप अपने, अ, वीडियोज को जो अपलोड करते हैं या फिर जब उसे आप, अ, मतलब, अ, अनलिस्टेड से, अ, शेड्यूल करते हैं, पब-, मतलब पब्लिक करते हैं, तो आपकी टाइमिंग क्या होनी चाहिए। और इसका इतना ज्यादा इफेक्ट पड़ता है न्यू यूट्यूबर के लिए कि यदि आप बहुत पहले से वीडियो अपलोड कर रहे हैं या फिर आप नए मतलब यूट्यूब क्रिएटर हैं तो आपने ऑलरेडी पहले भी वीडियोज को तो अपलोड किया ही होगा, प-, अ, पब्लिक किया ही होगा, और आप ये जो मेथड मैं बता रहा हूं इसे आप अपने अगले 10 वीडियो में अप्लाई करके देखो। मेरी गारंटी है यदि आपके पर वीडियोस 200 views नहीं आते हैं मैं यूट्यूब छोड़ दूंगा, क्योंकि ये मेरी एक्सपीरियंस है। मैं भी अपने स्टार्टिंग में ऐसा ही करता था कि जब भी, अ, आपके अपने यूट्यूबर की आपको टाइमिंग यदि मालूम हो जाए तो आप उसी टाइम में वीडियो को डिलीवर करते हो और आपकी ऑडियंस भी उसको देख लेती है। मान लेता हूं 100% तो नहीं देखेगी, लेकिन आपके जो सफिशिएंट views है जो नए, अ, यूट्यूबर को चाहिए वो आपको यहां पे मिल जाएगा। तो दोस्तों बस आज के इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, और दोस्तों यदि आपको वीडियो ज्यादा पसंद आता है, यदि आपको इसी तरह के यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स जानने हैं तो हमारे चैनल Abhishek Sinha को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जहां पे आपको यूट्यूब के रिगार्डिंग टिप्स एंड ट्रिक्स आपको सबसे पहले और बेहतर डिटेल्ड में आपको देखने को मिलेंगे।